जी सर, आज की ये जो प्रेस कॉन्फ्रेंस रखी गई है, इसके क्या अगराज़ व मकासद हैं और किस सिलसिला में है?
ये प्रेस कॉन्फ्रेंस जो आज रखी है, इसमें कोविड का जो हालात हैं डिस्ट्रिक्ट में, उसको आपके साथ शेयर करने के लिए बुलाई गई है। शुरुआत में मैं ये बताना चाहूँगा कि आप जानते हैं, हमारे डिस्ट्रिक्ट जो पुंछ है वो येलो कैटेगरी में आने के वजह से बहुत सारी रिस्ट्रिक्शंस जो हैं वो हट गई हैं। अब हमारी जो बिजनेस इस्टेब्लिशमेंट्स हैं वो 4 दिन जो हैं हफ्ते में खुल रही हैं और इसमें जो इतनी कामयाबी जो मिली है उसमें जो सभी लोगों का मैं पहले भी कहता रहा हूँ कि योगदान रहा है, तभी जो हमारे हालात हैं बेहतर हो पाए हैं। जहाँ तक प्रेजेंट सिचुएशन का ताल्लुक है तो मैं ये बताना चाहूँगा, आज हमारे पास जो 973 जो लोग हैं वो कोविड पॉजिटिव हैं। उनमें से ज़्यादातर लोग जो हैं वो होम क्वारंटाइन में हैं 870 के आसपास, और जो बाकी हैं वो या तो हमारी लेवल 2 की एक्टिव लेवल पे जो हैं वो एडमिटेड हैं या लेवल 3 के लेवल पे जो है क्वारंटाइन हैं। लेवल 2 की जो हमारी ऑक्यूपेंसी है वो 31% है और लेवल 3 की जो ऑक्यूपेंसी है वो थोड़ी कम है। उसमें जो हमने पंचायत लेवल पे कोविड केयर सेंटर बनाए हैं तो उनमें से 10 जो हैं वो एक्चुअल में फंक्शनल हैं। उसके बावजूद मैं ये बताना चाहूँगा कि जो पंचायत लेवल पे हमने कोविड केयर सेंटर बनाए हैं वो ऑलमोस्ट जो हैं वो फुल्ली इक्विप्ड हो चुके हैं। उसमें जो मेडिसिन्स का है, टेस्टिंग का है, पल्स ऑक्सीमीटर का है, और जहाँ तक ऑक्सीजन बेड एक प्रोवाइड करने का ताल्लुक है वो भी हमारे पास का लगभग 70 के आसपास जो ऑक्सीजन कंसनट्रेटर प्लस सिलेंडर हो गए हैं। तो हमने इनका इस तरह से इस्तेमाल करने के लिए तय किया कि एक क्लस्टर के लिए एक फैसिलिटी रख देंगे और जहाँ जहाँ ज़रूरत होगी वहाँ वहाँ हम उसको शिफ्ट करते जाएंगे। ओवरऑल जो हमारी डिस्ट्रिक्ट का जो सिचुएशन है वो ठीक है, लेकिन फिर भी हमें जो है एहतियात बरतने की ज़रूरत है। तो मेरी जनता से ये अपील रहेगी कि आप जो है अभी ख़तरा टला नहीं है, आप कोविड का जो एसओपी है वो अच्छी तरह से फॉलो करें और जहां आपको लगता है, जहां कोविड लाइक सिम्टम्स लगते हैं या कोई सस्पेक्टेड है तो वो इमीडिएटली कोविड का टेस्ट करवाए और जैसी ज़रूरत होगी वैसा हम उसका इंतज़ाम करेंगे। मैं आपके माध्यम से ये भी बताना चाहूँगा कि पिछले अगर कुछ टाइम से अगर कंपेयर किया जाए तो हमारा जो रिकवरी रेट है वो ऑलमोस्ट 10% जो बढ़ गया है। अब हमारा पहली बार जो रिकवरी रेट है वो 82% हो गया है और हमारा जो वैक्सीनेशन है 45 प्लस जो टारगेटेड ग्रुप है वो 77% हो गया है। अब 77% के ऊपर जाने में थोड़ा डिफ़िकल्टी हो रहा है, तो उसके लिए हमने क्या किया है कि अब घर घर के अपनी टीम्स लगाकर जो है वो वैक्सीनेशन करवाने की कोशिश कर रही हैं। हम गांव में, हर गांव में हमारी एक टीम है, हर पंचायत में हमारी एक टीम है जिसमें हेल्थ डिपार्टमेंट के लोग हैं, जिसमें सोशल वेलफेयर के दो लोग हैं, रूरल डेवलपमेंट के लोग हैं, रेवेन्यू के लोग हैं और जो वहाँ के पीआरआईज़ हैं उनको भी हमने इन्वॉल्व किया हुआ है। तो जहाँ तक पॉसिबल होगा हम लोगों के घर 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 जाकर भी जो है वो जो रह गए हैं वो वैक्सीनेशन उनकी करेंगे और इसको हम 100% अचीव करने के आने वाले दिनों में पूरी कोशिश करेंगे।
अंत में आपको मैं यही बताना चाहूँगा कि जो मैंने पहले भी कहा हुआ है कि हमें सतर्क रहना है और हमें जो इसको जो है लाइटली नहीं लेना है जब तक ये बिल्कुल ख़तरा टल नहीं जाता है। तो लोगों से लोगों से रिलीजियस रहनुमा से, जो प्रोमिनेंट सिटीजन्स हैं, जो हमारे एन हैं और जो हमारे जो हेल्थ डिपार्टमेंट के लोग हैं, उनसे मेरी ये अपील रहेगी कि आपने बहुत अच्छा काम किया है, बहुत सहयोग किया है। आपकी, आप सभी लोगों की वजह से जो है हमारा हालात जो हैं वो डिस्ट्रिक्ट में इम्प्रूव हुए हैं। आगे भी आने वाले दिनों में जो है इस पर थोड़ा ध्यान से काम करना पड़ेगा और आप मुझे यकीन है करेंगे तो हम इस पर जो कोविड का सिचुएशन है उससे बाहर निकलने में कामयाब रहेंगे।
सर, पंचायत लेवल पर जो कोविड केयर सेंटर बनाए गए हैं उनमें से काफ़ी शिकायत मिल रही है, वो फंक्शनल नहीं है, तो इसके लिए एडमिनिस्ट्रेशन क्या कर रही है?
जैसे कि मैंने आपको बताया है कि जो फंक्शनल का जो इशू है, फंक्शनल तो तभी होगा जब जो लोग वहाँ आना शुरू करेंगे, लेकिन जो लोगों के आने की व्यवस्था है वो हम कर रहे हैं। आपको मैंने बताया है कि जो बेसिक रिक्वायरमेंट है panchayat level Covid care centre की वो लगभग हमारी कंप्लीट है। जहाँ तक भी मैंने आपको बताया कि हमारे पास आज की डेट में सत्तर के आसपास ऐसे कोविड केयर सेंटर भी हैं जहां हम लोगों ने ये ऑक्सीजन जो सपोर्ट सिस्टम है, जैसे ऑक्सीजन कंसनट्रेटर हुआ या ऑक्सीजन सिलेंडर का भी प्रबंध किया हुआ है। पर चूंकि लोग जो हैं अपने घर में ज़्यादा कंफर्टेबल रहते हैं तो उनको हमें कन्विंस करने में थोड़ा सा जो है वो वक्त लग रहा है कि आप आइए। जब वो आ जाते हैं तो हमारे पास, मैंने आपको बताया कि सरकार ने हमें सब कुछ दिया है। हमारे पास जो है हर एक किस्म की मेडिसिन है जो कोविड केयर वालों को चाहिए होती है, जो उनके किट्स होते हैं कोविड पेशेंट को जो चाहिए होते हैं उनके किट्स अवेलेबल हैं, उनके लिए पल्स ऑक्सीमीटर अवेलेबल हैं। हमने हेल्थ का और अलाइड डिपार्टमेंट का स्टाफ लगा के रखा है। तो जैसे ही जैसे मैंने आपको कहा कि 10 जो हमारे कोविड केयर सेंटर्स हैं पंचायत लेवल पे वो फंक्शनल हो गए हैं। तो फंक्शनल होने का मतलब ये है कि वहाँ हर एक चीज़ जो है हमने शुरू कर दी है। जैसे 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 हमारे वो लोग जो हैं कोविड पॉजिटिव लोग हमारे सेंटर्स में आना शुरू करते हैं, वो उनके लिए लगभग जो चाहिए होता है वो सारी व्यवस्था की हुई है और उस व्यवस्था को चालू कर देंगे। इसमें लोगों को कोई भी किसी किस्म का जो है आशंका करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारे पास हर एक चीज़ है Covid care centre panchayat level को फंक्शनल करने के लिए।
Thank you.